मेरे हर वीडियो के कमेंट्स में एक कॉमन सवाल हमेशा होता है कि सर प्लीज़ मेरा म्यूचुअल फंड पोर्टफोलियो रिव्यू करके बता दो, मैंने ये ये फंड्स खरीदे हुए हैं, क्या ये अच्छे हैं या नहीं, मेरा portfolio अच्छा है या नहीं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको खुद से ये पता लगाना सिखाऊंगा कि आपका म्यूचुअल फंड portfolio अच्छा है या नहीं, एंड अगर नहीं है तो एक्चुअली में आप ऐसे क्या चेंजेस कर सकते हो जिससे आपका portfolio और ज़्यादा बेहतर हो जाए। तो बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखना, आपको बहुत कुछ नया सीखने मिलने वाला है। दोस्तों, personal finance, stock market and mutual funds के बारे में हर हफ्ते कुछ नया सीखना चाहते हो तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हमें जल्द से जल्द 1000 सब्सक्राइबर्स की फैमिली पूरी करनी है। तो आज ही मेरी फैमिली का हिस्सा बन जाओ एंड पोस्ट नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर देना ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपडेट आपसे मिस ना हो। यूजुअली जितने भी नए इन्वेस्टर्स और बिगिनर्स होते हैं वो मुझसे ये पूछते रहते हैं कि सर इस कैटेगरी में अच्छा फंड बता दो, इस कैटेगरी में अच्छा फंड बता दो। और मैंने खुद ने भी जितने भी इंपॉर्टेंट कैटेगरीज है, यानी कि large cap, mid cap, small cap, flexi cap, सभी के बारे में वीडियोस बनाए हैं जिसमें मैंने दो दो फंड्स हर बारी सजेस्ट करे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको वो सारे ही फंड्स अपने portfolio में ऐड कर लेने हैं। मैंने ऐसे बहुत सारे portfolio देखे हैं जिसमें लोगों ने 16-16 से 17 फंड्स भी परचेज कर रखे हैं। यहाँ तक कि बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टर्स भी हैं जिन्होंने 25 से 30 mutual funds में अपना पैसा इन्वेस्ट कर रखा होता है। और जब मैं इन्हें रीज़न पूछता हूँ तो वो कहते हैं कि आपने ही तो बोला था अपना portfolio अच्छे से डाइवर्सिफाइड रखने के लिए। तो दोस्तों, ये डाइवर्सिफिकेशन का एक्चुअल मीनिंग क्या है ये आपको पहले पता करना होगा। डाइवर्सिफिकेशन का मतलब ये नहीं है कि जितने हो सके उतने अच्छे फंड्स में अपना पैसा डालते रहो, जितने भी आपको अच्छे फंड्स लोग बताते रहें उसमें अपना पैसा इन्वेस्ट कर दो। portfolio diversification का सबसे पहला स्टेप होता है अपना portfolio साइज पता करना। portfolio साइज का मतलब होता है कि आप कितना पैसा इन्वेस्ट करने वाले हो, बेसिकली आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट कितना है उसको कहते हैं portfolio साइज। फिर आता है नेक्स्ट स्टेप, जहां पर हम एसेट क्लासेस के बेसिस पर हमारे अमाउंट को डिवाइड करते हैं और उसको अलग-अलग एसेट क्लासेस में डाइवर्सिफाई करते हैं। ये भी एक तरीके का डाइवर्सिफिकेशन ही होता है, जहां पर आप ये डिसाइड करते हो कि आप अपना कितना पैसा mutual funds में डालोगे, कितना पैसा एफडी में डालोगे, कितना पैसा बॉन्ड्स में, या फिर और किसी भी एसेट क्लासेस में आप अपना कितना पैसा इन्वेस्ट करने वाले हो। सेकंड स्टेप में ये पता लगाने के बाद कि हम कितना पैसा mutual funds में इन्वेस्ट करने वाले हैं, थर्ड स्टेप में हम उस म्यूचुअल फंड वाले अमाउंट को तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर देंगे, इक्विटी, डेट एंड हाइब्रिड। हम ये डिसाइड करेंगे कि हमें हमारा कितना पैसा इक्विटी में इन्वेस्ट करना है, कितना डेट में और कितना हाइब्रिड फंड्स में। और इनमें से सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लोग इक्विटी mutual funds में करना पसंद करते हैं, क्योंकि इक्विटी फंड्स ही सबसे ज़्यादा रिटर्न्स बना कर देते हैं लॉन्ग टर्म में बाकी किसी भी कैटेगरी से। तो जब आप ये अमाउंट डिसाइड कर लेते हो कि आपको अपना कितना पैसा इक्विटी mutual funds में इन्वेस्ट करना है, फिर आता है डाइवर्सिफिकेशन का फोर्थ स्टेप। फोर्थ स्टेप में हम 3 से 4 सब कैटेगरीज डिसाइड करेंगे। अगर इक्विटी फंड्स की बात करें तो यहाँ पर सब कैटेगरीज है जैसे कि large cap, mid cap, small cap, flexi cap, multi cap, काफ़ी सारी सब कैटेगरीज है। तो इसमें से हम 3 से 4 सब कैटेगरीज डिसाइड कर लेंगे जिसमें हमें कन्विक्शन है और जिन कैटेगरीज के साथ हम कंफर्टेबल हैं। एंड फॉर एग्जांपल अगर मैं अपने portfolio की बात करूं तो मैंने अपना इक्विटी इन्वेस्टमेंट 4 सब कैटेगरीज में डाइवर्सिफाई किया है, जिसमें से एक फंड है लार्ज कैप, 2 फंड है स्मॉल कैप, एक फंड है फ्लेक्सी कैप और एक फंड है ई एल एस एस। और ये पांचों ही mutual funds के बारे में मैं ऑलरेडी इस वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ, आप इसके बाद जाकर वो वीडियो भी चेक कर सकते हो। तो आपको भी अपने रिस्क प्रोफाइल के हिसाब से तीन से चार max to max sub category select कर लेनी है। हो सकता है ये किसी के लिए large cap, mid cap and small cap तीन सब कैटेगरीज हो, कुछ लोगों के लिए multi cap, flexi cap and large cap ये तीन कैटेगरीज हो, कुछ लोगों के लिए small cap, large cap, mid cap, flexi cap या फिर कोई और भी एक्स्ट्रा कैटेगरी अगर उन्हें सेक्टोरियल फंड्स में भी इन्वेस्ट करना है तो वो पांच सब कैटेगरीज भी ऐड कर सकते हैं। बट मेरे हिसाब से मैक्स टू मैक्स चार सब कैटेगरीज आर इनफ. और फोर्थ स्टेप में सारी सब कैटेगरीज डिसाइड करने के बाद आपको अपना जो इक्विटी mutual funds वाला अमाउंट था उसको डाइवर्सिफाई कर देना है इन सारी ही सब कैटेगरीज में। थोड़ा थोड़ा अमाउंट डिवाइड करके सारी सब कैटेगरीज में डिसाइड कर लो कि आपको कितना अमाउंट कहाँ इन्वेस्ट करना है। And now coming up to the last step, जहाँ पर हम इन सारी ही सब कैटेगरीज में कौन से Best mutual funds हैं ये ढूंढेंगे, ये शॉर्टलिस्ट करेंगे और उन सबके नाम कहीं पर लिख देंगे। और अगर आप खुद से अच्छे mutual funds ढूंढना नहीं जानते तो आप मेरे सारे वीडियोस चेकआउट कर सकते हो, मैंने सारे ही सब कैटेगरीज के ऊपर वीडियोस बनाए हुए हैं। तो हम आगे कुछ रूल्स डिस्कस करेंगे, ये रूल्स आपको ध्यान में रखने हैं mutual funds के नेम डिसाइड करते वक्त कि आपको कौन से कौन से mutual funds पिक करने हैं आगे इन्वेस्टमेंट के लिए। सो रूल नंबर वन इज कि आप जितने भी mutual funds पिक करोगे वो सारे ही टॉप परफॉर्मिंग होने चाहिए। आपको खुद की रिसर्च करनी है अच्छे से, उसके बाद म्यूचुअल फंड पिक करने हैं। Coming up to rule number two, आपको सिर्फ फोर टू फाइव फंड्स ही ऐड करने हैं, मैक्सिमम फोर टू फाइव फंड्स, इससे ज़्यादा फंड्स ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। जिसका प्रॉपर कैलकुलेशन हम आगे देखेंगे कि अगर आप पाँच से ज़्यादा या अगर दस या पंद्रह फंड्स ऐड करते हो या फिर पाँच फंड ऐड करते हो तो कितना डिफरेंस पड़ जाता है आपके रिटर्न्स में। Rule number three is maximum two funds under same asset management company. किसी भी सेम एएमसी के अंदर आपको दो से ज़्यादा फंड्स पिक नहीं करने हैं, क्योंकि पास्ट में ऐसे काफ़ी सारे किस्से हुए हैं जहां पर काफ़ी सारी एएमसीज ने बहुत स्कैम भी किए हैं। एंड आगे जाके भी अगर ऐसा कोई स्कैम सामने आता है किसी एएमसी का एंड आपका पैसा उस एएमसी के अंडर में इन्वेस्टेड है, तो अगर सारे ही फंड्स इन्वेस्टेड रहेंगे सेम ही एएमसी के अंदर तो हो सकता है कि आपका पैसा वहाँ पर कुछ टाइम के लिए फंस जाए। ये चीज़ हमने पास्ट में भी देखी है जहाँ ऐसी कुछ न्यूज़ आती है तो सारे ही इन्वेस्टर्स अपना पैसा निकालने लगते हैं और अनफॉर्चुनेटली फंड मैनेजर को विड्रॉल्स पॉज करने पड़ते हैं काफ़ी लंबे टाइम के लिए, तो ऐसे में आपका पैसा फंस भी सकता है। तो ये चीज़ ध्यान में रखना। Now rule number four is having maximum two funds under same sub category. Suppose आपने डिसाइड कर लिया कि आपको स्मॉल कैप फंड्स की कैटेगरी में भी इन्वेस्ट करना है, तो स्मॉल कैप फंड्स कैटेगरी में आपको दो से ज़्यादा फंड्स पिक नहीं करने हैं। And related to this comes rule number five, जहां पर हमें portfolio ओवरलैपिंग चेक करना है। सपोज आपने किसी भी सेम सब कैटेगरी के अंदर दो फंड्स पिक किए हैं तो आपको उन दोनों ही फंड्स का portfolio ओवरलैपिंग ज़रूर चेक करना है। उससे आपको ये पता लग जाएगा कि कितने परसेंटेज ऑफ stocks उन दोनों ही फंड्स के अंदर सेम है। और portfolio ओवरलैपिंग चेक करने के लिए जो भी अच्छी वेबसाइट्स है उनको मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा, आप वहां से अपने फंड्स का portfolio ओवरलैपिंग चेक कर सकते हो।
सो ये थे वो पांचों रूल्स जिनका आपको ध्यान रखना है अपना portfolio बनाते वक्त। And now comes the most important point कि क्यों मैंने आपको मैक्सिमम फाइव फंड्स ही पिक करने को कहा। क्या सच में 10 से 15 फंड ज़्यादा रिटर्न्स बनाकर दे सकते हैं और मैं आपको फालतू ज्ञान दे रहा हूँ? तो चलिए देखते हैं ये पूरी कैलकुलेशन के साथ, तो आपको बेटर समझ आएगा। आपको ये सेम कैलकुलेशन अपने portfolio के लिए भी करना है, जितने फंड्स आपने पिक किए हैं या फिर जितने फंड्स में आप इन्वेस्ट कर रहे हो, और उसके बाद ये देखना है कि क्या वो फंड एक्चुअली में अच्छा है या नहीं। दोस्तों, आपका mutual fund portfolio अच्छा तब कहलाता है जब वो निफ्टी फिफ्टी के रिटर्न्स को बीट कर पाए। फिर आप चाहे उसमें 10, 15, 20 कितने भी टॉप परफॉर्मिंग फंड्स ऐड कर लो, अगर आपके portfolio के एवरेज रिटर्न्स निफ्टी फिफ्टी के रिटर्न्स को बीट नहीं कर पा रहे हैं तो आप कुछ ना कुछ गलती कर रहे हो। चलिए इसे कैलकुलेशन के साथ देखते हैं कि आप अपने mutual fund portfolio के बारे में कैसे पता लगाएंगे कि वो एक्चुअली में अच्छा है या नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने जो पांचों फंड्स लिए हैं इनके बारे में मैंने डिस्कस किया था अपने टॉप फाइव mutual funds वाले वीडियो में, और ये पांचों ही फंड्स अपनी कैटेगरी के टॉप परफॉर्मिंग फंड्स हैं। एंड इसके साथ यहाँ ऊपर आप देख सकते हो हमने निफ्टी फिफ्टी के one year, three year and five year के रिटर्न्स की वैल्यू ले ली है, और यहाँ मैंने हमारे portfolio के भी सारे फंड्स की one year, three year and five years के रिटर्न्स की वैल्यू निकाल ली है, ताकि हम सारे ही टाइम होराइजन्स में कंपेयर कर पाएंगे कि हमारा portfolio आउट परफॉर्म कर पा रहा है निफ्टी को या फिर नहीं। So now let's take average of all these values. यहाँ पर हम वन ईयर की सारी वैल्यूज़ का एवरेज ले लेंगे। सम करने के बाद हम इसको डिवाइड कर देंगे फाइव से, एंड जो हमारे portfolio के लास्ट वन ईयर के एवरेज रिटर्न्स बन के आ रहे हैं वो है ट्वेंटी फाइव परसेंटेज। अगर हम थ्री इयर्स में देखेंगे तो जो थ्री इयर्स के एवरेज रिटर्न्स बन रहे हैं वो है टू हंड्रेड एंड सेवनटीन परसेंटेज। वहीं पे निफ्टी फिफ्टी के जो रिटर्न्स है वो है ninety five point eighteen percentage. और अगर फाइव ईयर के टाइम होराइजन में हम देखेंगे तो फाइव इयर्स में ये रिटर्न्स बन जाते हैं one hundred and forty eight percentage, और वहीं निफ्टी फिफ्टी के जो रिटर्न्स है वो है sixty nine point forty eight percentage. यानी कि इस mutual fund portfolio ने टोटली आउट परफॉर्म करा है निफ्टी फिफ्टी को पास्ट फाइव इयर्स में। और ये कैलकुलेशन अभी हमने पांच अच्छे फंड्स के लिए किया था। अगर किसी ने अपने portfolio में दस अच्छे फंड्स ऐड करके रखे हैं और वो दस के दस टॉप परफॉर्मिंग फंड्स हैं, तो क्या वो portfolio इस portfolio के रिटर्न्स को बीट कर पाएगा या नहीं? चलिए अब वो भी चेक कर लेते हैं। सो टू कैलकुलेट दैट यहाँ पर हमने दस अच्छे फंड्स पिक कर लिए हैं और उन सभी के पास्ट रिटर्न्स का डेटा भी इंपोर्ट कर लिया है, और ये सारे ही फंड्स अपनी अपनी कैटेगरी के टॉप परफॉर्मिंग फंड्स हैं। इन सारे ही फंड्स ने काफ़ी बढ़िया परफॉर्म किया है लास्ट फाइव इयर्स में। तो चलिए अब देखते हैं टेन फंड्स के एवरेज रिटर्न्स कितने बनते हैं। इस portfolio के अगर लास्ट वन ईयर के एवरेज रिटर्न्स की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो उसकी वैल्यू हमें मिल जाती है टोटल डिवाइडेड बाय नंबर टेन, जिसकी वैल्यू आ जाती है ट्वेंटी वन परसेंटेज, यानी इस portfolio के लास्ट वन ईयर के रिटर्न्स बन रहे हैं ट्वेंटी वन परसेंटेज। अगर थ्री इयर्स में हम देखेंगे तो वहाँ इसके रिटर्न्स की वैल्यू बन जाती है one ninety two, and five years में कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर हमें वैल्यू मिल जाती है वन हंड्रेड एंड फोर्टी टू परसेंटेज। अब यहाँ आप क्लियर डिफरेंस देख सकते हो टेन फंड्स के रिटर्न्स के बीच में और फाइव फंड्स के रिटर्न्स के बीच में। जो पांच फंड का portfolio है उसके रिटर्न्स टेन फंड्स के portfolio से काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। और ऊपर से यहाँ पर तो हमने सारे ही फंड्स टॉप परफॉर्मिंग पिक करे हैं, एक से एक फंड को वेल रिसर्च करने के बाद हमने यहाँ पर पिक किया है।
और 80 परसेंट mutual fund portfolios ऐसे होते हैं जिसके अंदर लोग बस किसी के कहने पर अपना पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं या फिर बिना रिसर्च किए वो अपना पैसा 10 से 15 फंड्स में इन्वेस्ट कर देते हैं। तो अगर यहाँ पर हमने ऐसे फंड्स चूज़ किए होते जिनका परफॉर्मेंस काफ़ी बुरा रहा है पिछले पाँच सालों में, तो उनके एवरेज रिटर्न्स यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी को भी बीट नहीं कर पाते। नो डाउट ये दोनों ही पोर्टफोलियोज ने निफ्टी फिफ्टी को बीट करा है, लेकिन आप देख सकते हो कि ज़्यादा फंड्स ऐड करने से आपके रिटर्न्स मिनिमाइज हो चुके हैं। इसकी जगह आप सिर्फ पाँच लीडर फंड्स चूज़ करोगे अपनी कैटेगरी के, तो उस केस में आपके रिटर्न्स बहुत ज़्यादा मैक्सिमाइज हो सकते हैं और आप निफ्टी फिफ्टी को भी काफ़ी बड़े मार्जिन से बीट करोगे। एंड जो रूल्स में भी मैंने बात करी थी कि मैक्सिमम आपको टू फंड्स ही पिक करने चाहिए किसी भी सिंगल सब कैटेगरी के अंदर और सिंगल एएमसी के अंडर में। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको सारे ही सब कैटेगरीज के अंदर दो दो फंड्स ऐड कर लेने हैं, वो बस एक मैक्सिमम नंबर था और उन्हीं रूल्स का फॉलो हमने यहाँ पर भी किया है। आप देख सकते हो हमने स्मॉल कैप कैटेगरी के सिर्फ दो फंड्स पिक किए हैं, एक फंड फ्लेक्सी कैप है, एक फंड लार्ज कैप एंड एक फंड ईएलएसएस कैटेगरी का है। एंड यहाँ पर हमने क्वांट एएमसी के मैक्सिमम टू फंड्स ही पिक करे हैं और निपॉन एएमसी के सिर्फ टू फंड्स ही हैं। तो इस तरह से आपको अपना portfolio डिज़ाइन करना है ये सारे ही रूल्स को फॉलो करके और ये कंडीशंस को दिमाग में रख के। और जिस तरह हमने अभी सारे एवरेज रिटर्न्स कैलकुलेट करे इस portfolio के लिए, यही चीज़ आपको अपने portfolio के लिए भी करनी है। जो भी करंट आपका mutual fund portfolio है, आपको सारे ही फंड्स के नेम नोट डाउन कर लेने हैं, फिर उनके one year, three year and five year के रिटर्न्स की वैल्यूज़ निकाल लेना और उसके बाद उसका एवरेज रिटर्न कैलकुलेट करना। अगर आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट सेम था सारे ही फंड्स में तो फिर आप इसी तरह डायरेक्टली फाइव से डिवाइड करके एवरेज निकाल सकते हो। लेकिन अगर आपका इन्वेस्टेड अमाउंट सारे ही फंड्स में डिफरेंट था तो फिर उस केस में आपको एक और कॉलम ऐड करके यहाँ पर अपना इन्वेस्टमेंट अमाउंट डाल देना है सारे ही फंड्स के अंदर। और यहाँ पर मैंने इन सभी का टोटल अमाउंट कैलकुलेट कर लिया है, तो seven lakh fifty thousand total amount बनता है। This is just for example. And अब यहाँ वन ईयर रिटर्न्स कैलकुलेट करने के लिए आपको ये फार्मूला यूज़ करना होगा, आप चेकआउट कर सकते हो। हमने सारी ही वैल्यूज़ का मल्टीप्लिकेशन ले लिया है, two lakh multiply by twenty nine percentage plus two lakh multiply by thirty one percentage plus one lakh multiply by twenty percentage plus one lakh into twenty six percentage plus one point five lakh into seventeen percentage और इन सब का ही टोटल करके हम डिवाइड कर देंगे उसको सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड से, जो हमारा टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट है। एंड ये फार्मूला आपको भी अप्लाई कर लेना है। अगर आपने डिफरेंट अमाउंट्स इन्वेस्ट किए हैं सारे ही फंड्स में तो उनका एवरेज आप ऐसे निकाल सकते हो। सेम चीज़ हमने थ्री इयर्स में भी करी है। थ्री ईयर में आप चेक करोगे तो हमने इन दोनों कॉलम्स की सारी वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई किया है और उन सब का टोटल करने के बाद हमने सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड से डिवाइड कर दिया एंड सेम फाइव ईयर में भी। तो इस तरह से आप एवरेज रिटर्न्स निकाल सकते हो अगर आपके इन्वेस्टमेंट अमाउंट डिफरेंट है सारे ही फंड्स में। फिर देखना क्या वो निफ्टी फिफ्टी को बीट कर पा रहा है या नहीं। अगर नहीं कर पा रहा है इसका मतलब आपका portfolio अच्छा नहीं है, आपको काफ़ी कुछ चेंज करने की ज़रूरत है, जिसके लिए आपको अपने portfolio के सारे ही फंड्स को अच्छे से एनालाइज करना है और देखना है कि क्या वो सारे ही फंड्स अपनी कैटेगरी के टॉप फाइव रैंकिंग में आते हैं या नहीं। और किसी भी फंड की रैंकिंग जानने के लिए आप मनी कंट्रोल वेबसाइट का यूज़ कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर हम निपॉन इंडिया स्मॉल कैप की अगर रैंकिंग देखें तो हम सिंपली सर्च कर लेंगे Nippon India small cap fund और यहाँ पर आपको मनी कंट्रोल का वेबसाइट सबसे ऊपर दिख जाएगा।
तो यहाँ क्लिक करने के बाद आप जब नीचे स्वाइप करेंगे, यहाँ आपको सारे ही फंड्स की रैंकिंग्स दिखेगी और यहाँ आप देख सकते हो कि Nippon India small cap fund की रैंकिंग सारे ही टाइम होराइजन्स में टॉप फाइव के अंदर है, यानी ये भी एक टॉप परफॉर्मिंग फंड है अपनी कैटेगरी के अंदर। थर्टी फंड्स में से टॉप फाइव में रैंक करना एक काफ़ी अच्छी बात है। तो ये चीज़ आपको अपने हर एक फंड के लिए चेक करनी है। एंड उसके बाद जो भी फंड्स ऐसे हैं जिनकी रैंकिंग टॉप फाइव में नहीं आ रही है, उन फंड्स को आपको रिमूव करना है और कुछ अच्छे फंड्स ऐड करने हैं, जिसके लिए आप मेरी म्यूचुअल फंड प्लेलिस्ट चेकआउट कर सकते हो, जिसमें मैंने सारी ही सब कैटेगरीज के अंडर में जितने टॉप परफॉर्मिंग फंड्स हैं उन सभी के रिलेटेड वीडियोस बनाए हुए हैं, तो आपका काम आसान हो जाएगा। एंड अगर आपका current portfolio already out perform कर रहा है निफ्टी फिफ्टी के रिटर्न्स को, तो फिर आपको ज़्यादा मेजर चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। बस अगर आपने बहुत ज़्यादा फंड्स ऐड करके रखे हैं तो उसको कम कर देना और कमेंट सेक्शन में भी बता देना कि आपके portfolio में कौन से कौन से फंड्स हैं, ताकि बाकी लोगों को भी आपके कमेंट्स देखकर काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा।
एंड I would सजेस्ट कि आप अपना सारा ही पैसा सिर्फ mutual funds में इन्वेस्ट मत कीजिए, थोड़ा पैसा stocks में भी इन्वेस्ट कीजिए। खुद का पैसा लगा रहेगा, खुद का पैसा इन्वेस्टेड होगा तो आप और ज़्यादा मोटिवेटेड रहोगे नई नई चीज़ें सीखने के लिए। और एक अच्छे Stock Portfolio के बारे में जानना चाहते हो जिसमें आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर सको लॉन्ग टर्म के लिए, तो मेरे ये दोनों वीडियो ज़रूर चेकआउट कर लेना, जिसमें मैंने बात करी है कुछ शानदार स्मॉल के Stock Portfolios के बारे में जिसमें आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो। एंड अगर कोई और क्वेश्चन या फिर डाउट या फिर कोई फीडबैक हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, या फिर आप मेरे इंस्टाग्राम पर भी आकर मुझसे पर्सनली कनेक्ट कर सकते हो। एंड अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव एंड वैल्यूएबल लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना। एंड आप में से जितने भी लोग मेरे वीडियोज़ लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं या फिर शेयर करते हैं, मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। तो दिल से थैंक यू आप सभी लोगों को। मैं ऐसे ही अच्छे वीडियोज़ आपके लिए लाता रहूँगा। So till then take care and bye bye.